नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। उत्तर प्रदेश के माफिया डॉन Mukhtar Ansari की मौत को लेकर लगातार Yogi सरकार और प्रशासन पर सवाल उठाने वाले विपक्ष की अब पोल खुल चुकी है। जी हां, जिस तरीके से लगातार आरोप जो है वो Yogi सरकार या फिर स्लो, स्लो पॉइजन को लेकर लगाए जा रहे थे, अब विपक्ष के तमाम सवालों का जवाब जो है वो डॉक्टर्स की तरफ से दिया गया है और ये बड़ा झटका उन तमाम लोगों के लिए भी है जो कि माफिया डॉन Mukhtar Ansari की मौत को लेकर Yogi सरकार या फिर प्रशासन पर सवाल उठा रहे थे, जिस पर से नंबर वन पर है समाजवादी पार्टी और वहीं दूसरी तरफ Mukhtar Ansari के भाई और तमाम लोगों ने भी जो है वो इसी तरीके के सवाल उठाए। जो यहाँ अब माफिया डॉन Mukhtar Ansari की मौत के बाद जो है वो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट सामने आ चुकी है और जिन पांच डॉक्टर्स ने किया है पोस्टमार्टम, उन्होंने साफ तौर पर जो रिपोर्ट सामने आई है ये बताया है कि Mukhtar Ansari की मौत जो है वो कार्डियक अटैक यानी कि हार्ट अटैक होने से जो है वो Mukhtar Ansari की मौत गुरुवार रात को नौ बजकर दस मिनट पर हुई, जब हृदय की गति जो है वो Mukhtar Ansari की रुक गई। और रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि Mukhtar Ansari की मौत जो है वो दिल का दौरा पड़ने की वजह से हुई है। रिपोर्ट में ये तक सामने आया है कि जिस तरीके से आ, आ, हार्ट अटैक आया है और जिसकी वजह से जान गई है Mukhtar Ansari की। देखिए, एक तरफ जिन पांच डॉक्टर्स ने पोस्टमार्टम किया और अब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट सामने आई है, यानी कि लोकसभा चुनाव से पहले जिस तरीके का परपंच विपक्ष की तरफ से रचा जा रहा था, ये कहा जा रहा था कि अचानक से मौत Mukhtar Ansari की क्यों हुई है, इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए, अंसारी के लिए जो है वो स्लो पॉइजन तो नहीं दिया जा रहा था, इस तरीके की बात करने वाले विपक्ष के अब तमाम आरोपों के जवाब जो है वो डॉक्टर्स की इस रिपोर्ट के सामने से दे दिए गए हैं। और वहीं दूसरी तरफ देखिए, विपक्ष का झूठ अब जो है वो बुरी तरीके से बेनकाब हो चुका है। जिस तरीके से Mukhtar Ansari की मौत को लेकर सवाल उठाया जा रहा था, चाहे फिर वो शिवपाल यादव हो या समाजवादी पार्टी के अन्य नेता या बीएसपी के वो नेता जो Mukhtar Ansari की मौत को लेकर जो है वो Yogi सरकार पर सवाल उठा रहे थे। और देखिए, Mukhtar Ansari हो या फिर अतीक अहमद, तमाम जो माफिया थे या फिर हम कहें डॉन थे, अब उनका राज उत्तर प्रदेश में पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। इतिहास जो है वो मिट्टी में मिल चुका है, क्योंकि आज ही मुख्तार अंसारी को भी जो है वो बांदा के बाग में जो है वो दफना दिया गया है। और वहीं दूसरी तरफ इस पूरे मुद्दे पर आग भुनाने वाली विपक्षी पार्टियों के झूठ से भी अब पर्दा हट चुका है। और देखिए, मुख्तार अंसारी के परिवार ने जो है वो बांदा जेल में दहेज जहर दिए जाने का आरोप लगाया था और मांग की थी कि उनके शव का पोस्टमार्टम जो है वो एम्स के डॉक्टरों की निगरानी में किया जाए। यानी कि जिस तरीके के आरोप लगाए जा रहे थे और उन तमाम चीजों को लेकर जो है ये रिपोर्ट सामने आई है। और देखिए, अगर आज रिपोर्ट सामने आई है तो ऐसा नहीं है कि रिपोर्ट जो है वो डॉक्टर्स ने अपनी तरफ से बनाकर दे दी है। मुख्तार अंसारी की मौत जो है वो गुरुवार की शाम को हुई और मुख्तार अंसारी की मौत के 15 घंटे बाद जो है वो पोस्टमार्टम किया गया। और जिस समय पर ये पोस्टमार्टम किया गया है, पूरे पोस्टमार्टम की वीडियोग्राफी की गई है और मुख्तार अंसारी के परिवार के दो लोगों को भी अंदर मौजूद रखा गया था, अंदर बुलाया गया और उनके सामने ही इन पांच डॉक्टर्स की टीम ने जो है मुख्तार अंसारी का जो है ये पोस्टमार्टम किया है। ऐसा भी नहीं है जिस तरीके से आरोप लगाए जा रहे थे कि कहीं डॉक्टर जो है वो मिलकर इस तरीके की रिपोर्ट ना बना दें या फिर लगातार प्रशासन को लेकर सवाल उठाए जा रहे थे, तो इन जी जो अभी रिपोर्ट सामने आई है ये पोस्टमार्टम की एक बड़ी रिपोर्ट सामने आई है जिस तरीके से आरोप लगाए जा रहे थे। और वहीं अगर हम इस पूरे मामले की जांच की बात करें तो उस तरीके से विपक्ष की तरफ से कहा गया कि इस पूरे मामले की जो है वो जांच होनी चाहिए। तो देखिए, उत्तर प्रदेश के प्रशासन और Yogi सरकार का प्रशासन जो है वो अपनी नीतियों के लिए ही जाना जाता है और इसी के लिए पहले ही जांच बिठा दी गई थी। मौत के बाद जो है वो शुक्रवार को मुख्तार अंसारी के शव को उनके जन्म स्थान यानी कि गाजीपुर लाया गया, जहां पर मुख्तार अंसारी को कालीबाग स्थित कब्रिस्तान में आज दफनाया गया। और इसी के साथ देखिए, मुख्तार अंसारी के जनाजे में भी आज भारी भीड़ और उनके समर्थकों ने कई तरीके के नारे भी लगाए। पर इसी के साथ देखने वाली बात यह रही कि कई लोगों ने जो है वो मुख्तार अंसारी के कि यानी कि उनके क्रियाक्रम के बाद जिस तरीके से दफना दिया गया मुख्तार अंसारी को, उसके बाद उत्तर प्रदेश में माहौल खराब करने की कोशिश भी की गई, पर उत्तर प्रदेश की पुलिस ने इस तरीके से कोई भी चीजें जो है वो होने नहीं दी। जी हाँ, उत्तर प्रदेश की प्रशासन ने जो है वो हर जगह पर कड़ी नजर रखी हुई है और अब जो है वो मुख्तार अंसारी का चैप्टर भी अब उत्तर प्रदेश से खत्म हो चुका है। कल ही मुख्तार अंसारी को लेकर ये खबरें सामने आई थी कि किस तरीके से मुख्तार अंसारी का संबंध जो है वो देश के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी से भी रहा। उसको लेकर भी कल हमने चर्चा की थी कि मुख्तार अंसारी ने 2021 में सुप्रीम कोर्ट में लगाई गई याचिका में ये खुलासा किया था कि मुख्तार अंसारी के चाचा लगते हैं देश के पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी, और इसी के साथ जो तमाम राजनीतिक पार्टियां आज मुख्तार अंसारी की मौत को लेकर जिस तरीके से सवाल उठा रही हैं, आज देश की जनता, चाहे फिर वो समाजवादी पार्टी हो या फिर बहु समाजन पार्टी यानी कि बसपा हो, इन दोनों पार्टियों को लेकर आज सोशल मीडिया पर अगर जनता की राय पर नजर डाली जाए तो यह भी कहा जा रहा है कि ये वही लोग हैं जो आज मुख्तार अंसारी की मौत को लेकर सवाल उठा रहे हैं, स्लो पॉइजन की बात कर रहे हैं, और ऐसी ही पार्टियों ने जो है वो उत्तर प्रदेश में माफिया राज को बढ़ावा दिया। जी हाँ, इसी तरीके की आज बसपा को लेकर और समाजवादी पार्टी को लेकर तमाम इस तरीके की बातें जो हैं वो सोशल मीडिया पर जनता करती हुई नजर आ रही है। और देखिए, अगर हम बात करें डॉक्टर्स की तो डॉक्टरों के मुताबिक जो है वो मुख्तार अंसारी को आठ से सात बजे के बीच के पास जो है वो दिल का दौरा पड़ा था और यही समय था जब जेल में मुख्तार अंसारी का चेकअप अधिकारियों के सामने किया जा रहा था। उसकी बेहोशी की हालत देखकर जो है वो उसे जेल से मेडिकल डॉक्टर्स के द्वारा भेजा गया था साढ़े आठ के बीच में। और वही नौ बजे की बात करें तो मुख्तार अंसारी की नौ से दस बजे के बीच रात को दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। और जिन डॉक्टरों ने जो है वो पोस्टमार्टम किया है उन डॉक्टर्स के नाम भी आप सुन लीजिए। Doctor Mahesh, doctor S Tripathi, Vikas और पीजीआई के हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर तिवारी और मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर सुनील बंसल थे और इन्हीं के द्वारा जो है ये रिपोर्ट तैयार की गई है। यानी कि जिस तरीके से लगातार आ, सवाल उठाए जा रहे थे, विपक्ष लगातार राजनीति कर रहा था, पर आज विपक्ष के झूठ से जो है वो पूरी तरीके से झूठ जो है वो बेनकाब हो चुका है, क्योंकि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट और डॉक्टर्स के बयान भी सामने आ चुके हैं। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।